फ्रेंड्स, संतान का सुख पाने की चाह प्रत्येक व्यक्ति को होती है। प्रत्येक माँ बाप की यही इच्छा होती है कि उनके घर में जो संतान जन्म ले वो बहुत सुंदर, संस्कारवान, बुद्धिमान और स्वस्थ हो और उसके साथ साथ वो नाम रोशन करने वाली हो। वैसे तो बच्चे की बुद्धिमान होना और संस्कारी होना उसकी परवरिश पर डिपेंड करता है और ये बात भी सच होती है कि pregnancy के समय स्त्री जो भी कुछ करती है या जो कुछ खाती है उसका सीधा असर होने वाले बच्चे पर पड़ता है। तो फ्रेंड्स, इसीलिए कहा जाता है कि माँ को pregnancy के दौरान अच्छा खाना खाना है, उसको हेल्दी खाना खाना है, उसके साथ साथ उसको एकदम कूल एंड काम रहना है, उसको गुस्सा नहीं करनी, ना ही उसको कोई हिंसक वाली चीज़ें देखनी है। टीवी अगर वो देखती है तो उसको कोई भी ऐसे सीरियल्स वगैरह, कोई ऐसी मूवी नहीं देखनी जो आपके बच्चे के लिए सही ना हो। तो फ्रेंड्स, आपको इन सब चीज़ों का बहुत ख्याल रखना है। लेकिन धार्मिक मान्यता के अनुसार गर्भावस्था में बच्चा का शारीरिक, मानसिक व आध्यात्मिक विकास कर उसे मनचाहे ढंग में ढाला जा सकता है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आपको कुछ ऐसे उपाय व मंत्र बताऊंगी जिससे आप अपनी कोख में पल रहे नवजात बच्चे का विकास ठीक वैसा कर सके जैसा आप चाहते हो। तो hello guys, welcome back to my YouTube channel Shashi pregnancytips. Friends, आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लिया करो। तो फ्रेंड्स, चलते हैं टॉपिक। जो महिला गर्भवती है उसके कमरे में बाल गोपाल की तस्वीर या फिर मूर्ति आपको रखनी है। ये बेहद ही शुभ माना जाता है। इसे अपने कमरे में इस तरह से लगाएं कि महिला को सुबह उठते ही वो तस्वीर के दर्शन हो जाएं। फ्रेंड्स, ऐसा करने से भगवान की छवि बच्चे पर पड़ती है और उन्हीं की तरह से वो आज्ञाकारी होता है। साथ में आप मोर पंख भी रख सकते हैं। इसी तरह से आप रामायण या फिर श्रीमद् भागवत पुराण भी रोज पढ़ सकते हो तो इसका असर ना आपके बच्चे पर पड़ता है। माना जाता है कि ऐसा करने से पैदा होने वाला बच्चा काफ़ी संस्कारी होता है और वो भगवान की देखरेख में रहता है। फ्रेंड्स, इसके साथ साथ आप ना टीवी पर या फिर फ़ोन पर आजकल धार्मिक प्रोग्राम चल रहे हैं, रामायण, भागवत, ये सारी चीज़ें आप ना उस पर देख सकते हो, सत्संग वगैरह सुन सकते हो, भजन सुन सकते हो। इसकी जो पॉजिटिव एनर्जी है वो बच्चे के ऊपर पड़ती है। फ्रेंड्स, कहा जाता है जैसा माँ देखेगी वैसा ही फर्क बच्चे पर पड़ता है। माँ की आंखों से ही बच्चा देख रहा होता है, माँ जो सुनेगी वो ही बच्चे पर असर पड़ रहा होता है। तो आपको ध्यान रखना है कि आपको ऐसी चीज़ें देखनी है, आपको ऐसी चीज़ें सुननी है जो आपके बच्चे के लिए सही हो। इसके साथ साथ आप गर्भवती महिला के कमरे में भगवान कृष्ण की बांसुरी और शंख रखने से भी बच्चा शांत और हंसमुख स्वभाव का होता है। साथ ही आप तांबे की धातु से बनी हुई कोई भी वस्तु कमरे में रख सकते हैं। इससे गर्भवती महिला और बच्चे पर बुरी नज़र नहीं पड़ती है और ना ही नकारात्मकता का असर नहीं होने देता और उसे वो सकारात्मक ऊर्जा में बदल देता है। नेगेटिविटी आपकी बच्चे और होने वाली माँ दोनों पर पड़े। तो फ्रेंड्स, आपको इन सब बातों का ध्यान रखना है। और इसके साथ साथ फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ कि आपको कौन सा वो मंत्र है जिसका अगर आप उच्चारण करोगे तो आपका बच्चा है वो एकदम शांत स्वभाव का और संस्कारी पैदा होगा। तो फ्रेंड्स, मंत्र इस प्रकार है। रच रच गणाध्यक्षः रच त्रैलोक्य नायकः भक्तनाभ्यं कर्ता त्रातः भरवार्णवातः।
तो
फ्रेंड्स, गर्भवती स्त्री को रोज सूर्योदय से पहले और सूर्यास्त के बाद इक्यावन बार इस मंत्र का उच्चारण अपने गर्भ पर हाथ रखकर करना है। इसका आपके बच्चे पर बहुत अच्छा असर होगा और भगवान की कृपा उस पर बनी रहेगी। ऐसा बच्चा संस्कारी तो होता ही है, उसके साथ साथ वो जिस भी फील्ड में जाता है उसमें वो तरक्की ही करता है, उसको तरक्की ही हमेशा मिलती है। इसके साथ ही अगर आप गायत्री मंत्र का उच्चारण भी कर सकते हो, अगर ये वाला मंत्र आपको टफ लग रहा है तो फ्रेंड्स आप इसकी जगह पर गायत्री मंत्र का उच्चारण भी कर सकते हो। फ्रेंड्स, उस मंत्र में भी इतनी ताकत होती है, इतनी एनर्जी होती है कि वो हमेशा नेगेटिविटी को दूर भगाता है और पॉजिटिव एनर्जी को आपके पास रखता है, अगर रेगुलर आप गायत्री मंत्र का उच्चारण करते हो। फ्रेंड्स, इसके साथ साथ आप जिस भी धर्म में, जिस भी रिलीजन में आप मानते हो उस
तो उसका भी कोई मंत्र हो सकता है, उसका भी आप उच्चारण कर सकते हो।
तो फ्रेंड्स, गायत्री मंत्र का जाप आपको सूर्य देव का ध्यान करना है और प्रभु से विनती करनी है कि आपके गर्भ में जो संतान पल रही है वो जन्म लेने के बाद दिव्य, तेजस्वी और बुद्धिमान, चतुर और निरोगी, समाज की प्रिय और यशस्वी और दीर्घायु हो। फ्रेंड्स, आपको ये सब बातें अपने जो गर्भ है उसके टमी के ऊपर हाथ रखकर सूर्य देव को नमन करके आपको बोलनी है, या फिर आप जिस भी भगवान में बिलीव करते हो उनको ध्यान में रखकर आपको बोलनी है। तो फ्रेंड्स, ज्योतिष के अनुसार इस मंत्र का जाप आपको प्रतिदिन करना है। तो फ्रेंड्स, गायत्री मंत्र इस प्रकार है। ओम भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। फ्रेंड्स, इस मंत्र का जाप आपको रोजाना सुबह शाम करना है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। कल मिलते हैं दूसरी वीडियो के साथ।
तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लेना। मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.